जय हिंद। देखिए, Afghanistan में तालिबान दिन पर दिन हावी होते जा रहा है। इसको काउंटर करने के लिए अमेरिका ने एक न्यू QUAD Group बनाया है और रसिया ने जो TROIKA बनाया है उसको हम लोग समझते हैं। जिस रफ्तार से Afghanistan से अमेरिका की फौज वापस जा रही है, उसी रफ्तार से Afghanistan के अंदर तालिबान हावी होते जा रहा है और वो बहुत हद तक हावी हो चुका है। मेन जो जो बड़े बड़े शहर है वहाँ का अभी तालिबान आगे नहीं आ पाया, जैसे काबुल वगैरह है। तो एक्चुअली इसमें एक और रीजन है कि काबुल की में education, वो राजधानी है, इंडस्ट्रियल एरिया है, तो थोड़ा वहाँ education है, तो वो लोग भी ज़्यादा इन लोग के बहकावे में आते नहीं है, तो इनको एक तरह का वहाँ पे पब्लिक सपोर्ट बहुत कम है। अब ये Afghanistan क्या किया, तालिब तालिबान के बढ़ बढ़त को देखते हुए अमेरिका ने वापस बॉम्बिंग स्टार्ट कर दिया। दो ओर से बॉम्बिंग की जा रही है, एक अमेरिका भी एयर अपने हवाई जहाज से बॉम्बिंग कर रहा है तालिबान के ठिकानों पर, और Airforce जो Afghanistan के भले ही छोटे Airforce है वो भी बॉम्बिंग कर रहे हैं। तो Afghanistan की Airforce, अमेरिका की Airforce बॉम्बिंग कर रहे हैं। ये बॉम्बिंग इन लोग को पैरेलली करना चाहिए, एक दिन ये करे एक दिन वो करे, इस टाइप का, ताकि अब जो तालिबान के बढ़ते कदम है उसको रफ्तार को कम किया जा सके और हमें एक मौका मिल सके ताकि हम लोग वहां कुछ कर सकते हैं। Afghanistan की आंतरिक स्थिति अशांत होने की वजह से ईरान और पाकिस्तान की ओर बहुत सारे उसके शरणार्थी रिफ्यूजी भागेंगे। हालांकि उसके उत्तरी दिशा में उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान वगैरह में तो पाकिस्तान Afghanistan के बहुत सारे सैनिक अपनी जान को बचाने के लिए सरेंडर वहां भाग गए और कुछ तालिबान के साथ सरेंडर भी कर दिए। हालांकि बहुत सारे लोग इधर जाएंगे। पाकिस्तान ने अपनी सीमा पर फौज बढ़ा दिया और उसने कहा है कि अगर बॉर्डर पे अगर इसी तरह से बहुत ज़्यादा लोग आएंगे Afghanistan से तो बॉर्डर सील करना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान का कहना है कि हम तालिबान को मदद करेंगे ताकि तालिबान हथियार ले, और इन लोगों को कहता है कि आप Afghanistan में रहिए, आपके मरने का इंतजाम वहीं पाकिस्तान ने करा दिया है। तो इन लोगों को कहना है कि भैया आप पाकिस्तान में आके मत मरिए, पाकिस्तान की रहमो करम से आपके मरने की इंतजाम Afghanistan में ही पाकिस्तान ने करा दिया है तालिबान के थ्रू। जबकि तालिबान का कहना है कि किसी को भी खतरा नहीं है, यहाँ रह सकते हैं लोग, यहाँ पे से माइनॉरिटी, भाई देखिए यहाँ जहाँ कहीं भी आतंकवादियों का बोलबाला रहेगा वहाँ माइनॉरिटी के तो कोई सुनता ही नहीं। बेचारे वहाँ सिख जो परिवार थे वो लोग अब रिफ्यूजी हो गए। अब Afghanistan में उन तालिबान का कहना है कि ऐसा इन लोग का कोई खतरा नहीं होगा। एक कहने के लिए एक सबको पता है कि ये माइनॉरिटी वहाँ पर कितनी सेफ रहती है लोग वहाँ पर। अब तालिबान जैसे जैसे पावर में आ रहा है उसने कहा है कि हम शांति वार्ता करना चाहते हैं। हालांकि तालिबान को भी अगर आप देखेंगे तो उसको भी पता है कि 1990 का दशक नहीं है ये, अब दुनिया 5G की ओर बढ़ रही है, उसको अगर स्टेबल रहना है तो उसे भी हथियार छोड़ के पॉलिटिकली आना पड़ेगा। तो एक ये भी कह रहा है कि भाई हम कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार हैं, जो भी education का जो है, महिलाओं का जो education है उस पर तालिबान ने कहा है कि हम कोई भी रोक नहीं लगाएंगे, लेकिन महिलाओं को बुर्का यानी नकाब पहनना कंपलसरी होगा। जबकि वही तालिबान है, देखिए यहाँ पे बेचारी बूढ़ी दादी है, बच्चों को पढ़ाने के लिए AK-47 लेके जा रही हैं। मतलब समझ रहे हैं कितना बेचारे लोग बुढ़ापा में तस्बीह लेके पढ़ना चाहिए, मन, बताइए भगवान पर जाने का उम्र हो गया है, ए के फोर्टी सेवन लेके, तो ये तालिबान का हाल हो गया है। पाकिस्तान तालिबान आएगा तो क्या करेगा, यही सब तो करेगा, और पाकिस्तान उसमें मदद करता है। वहां पर तालिबान चुन चुन कर उन लोगों को मारना चालू किया है जो अमेरिका के फौज के लिए काम कर रहे थे। जैसे कुछ ट्रांसलेटर थे, अमेरिकी फौज को Afghanistan की भाषा नहीं आती थी, तो कुछ ट्रांसपोर्टर थे, सब्जी देने वाले, मन के सब चीज़ अमेरिका से नहीं ना आएगा, यहाँ से लोकल भी तो खरीदना पड़ता है, तो उन लोग को चुन चुन के मार रहा है, वहाँ के Airforce के पायलटों को, आर्मी वालों को। ये अमेरिका की भी यहाँ गलती है कि अमेरिका पे से लोगों का भी ट्रस्ट हटेगा, क्योंकि लगभग चालीस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने डायरेक्टली अमेरिका का साथ दिया था और लाखों ऐसे संख्या है Afghanistan में लोगों की जो अमेरिका का साथ ये आस में दिए थे कि अमेरिका यहाँ रहेगा और एक स्टेबल गवर्नमेंट बनाएगा। अमेरिका अचानक चला गया, वो बुढ़ऊ जो बाइडेन है अचानक बुला लिया, अब इन लोगों के के लिए कोई सेफ व्यवस्था नहीं रखा और ना ही इनका कोई सेटलमेंट काम किया है। केवल साढ़े छः सौ फौजियों को छोड़ेगा अमेरिकी एम्बेसी की रक्षा करने के लिए, बाकी काबुल के जो Afghanistan की फौज है वो उतना ट्रेन नहीं है जितना तरह से Afghanistan इनको आ, मतलब आगे बढ़ रहा है। तो इसको देखते हुए अमेरिका ने ना एक नया QUAD Group बनाया है। क्वाड में से जिसमें चार मेंबर रहते हैं उन्हें क्वाड कहते हैं। इसमें पहले जो भारत वाला क्वाड था, जो एशिया पैसिफिक के लिए सुरक्षा वाला था, जिसमें भारत था, अमेरिका था, जापान था, ऑस्ट्रेलिया था, ये वाला QUAD Group ना होकर ये दूसरा QUAD Group है जो तालिबान को काउंटर करने के लिए बनाया गया है। इसमें किसको रखा गया है? पाकिस्तान जो आतंक तालिबान को संरक्षण देता है, Afghanistan ऑब्वियस रहेगा ही रहेगा, ऊपर में उज्बेकिस्तान को रखा गया है और एक यूएसए अमेरिका है। तो ये तीनों को मिला के QUAD Group बनाया गया है। अमेरिका चाहता है कि ये तीनों यहाँ पर मिलकर तालिबान को कंट्रोल करे सब। हालांकि इस QUAD Group से भी कुछ होने वाला नहीं है, जब अमेरिका खुद था तो कुछ हुआ ही नहीं, तो ये जाने के बाद क्या होगा। तो इसको देखते हुए रसिया ने अपना एक नया प्रस्ताव चलाया है। देखिए रसिया जो है वहां पे एक ट्रॉइका, उसने एक नया मतलब TROIKA Plus बनाया। ट्रॉइका क्या है? ट्रॉइका वहां के इक्का गाड़ी को कहते हैं जिसमें तीन घोड़े लगे रहते हैं, इसमें चक्का नहीं होता है, ये बर्फ पे फिसलता है क्योंकि रूस बहुत ठंडा शहर है, वहां फिसलने वाली चीज है। तो ये ट्रॉइका ये ये दिखाता है कि तीन देश मिलकर, ये जो पीछे इक्का गाड़ी है यानी उसको Afghanistan समझिए, उसको खींचेंगे से तीन ठो मिलकर, कौन कौन? चाइना, यूएस और रसिया। और रियल में आज के वक्त में पूरी दुनिया में इन्हीं लोगों का डोमिनेंस देखते हैं। चाइना जो है इकोनॉमिक सुपर पावर बन रहा है, रसिया और अमेरिका मिलिट्री सुपर पावर पहले से थे सब। तो इन्होंने पुतिन का ये दिमाग था कि ट्रॉइका से Afghanistan को कंट्रोल किया जा सकता है, अफगान और अशरफ गनी सरकार को हम लोग एक स्टेबल दे सकते हैं। लेकिन ट्रॉइका भी ज़्यादा सफल नहीं हुआ क्योंकि सबका अलग अलग था। अमेरिका का कंसर्न कुछ अलग था, रसिया का कुछ अलग था, चाइना का मतलब नहीं है कि कौन मर रहा है क्या नहीं, इसको बस फायदा दिखना चाहिए, आतंकवादी को ये मान्यता का अपना अब्बा घोषित कर देगा ये। तो ट्रॉइका को और आगे बढ़ाने के लिए पुतिन ने TROIKA Plus बनाया जिसमें भारत को भी जगह दिया गया। ट्रॉइका में तो ये तीनों थे ही सब, ट्रॉइका में ऑलरेडी ये तीन, इसके अलावा TROIKA Plus में अन्य चार और देशों को भी जोड़ा गया है, कतर को, ईरान को, भारत और पाकिस्तान को, इन्हीं देशों को जोड़ने के पीछे रूस की बहुत ही मतलब सोची समझी रणनीति है। देखिए हथियार और पैसा टेक्नोलॉजी के मामले में ट्रोइका के ये तीन देश ही एनफ है, लेकिन दबाव बनाने के लिए TROIKA Plus बनाया गया जिसमें से इन चारों को शामिल किया गया, जिसमें हम पहला देखते हैं ईरान का। अगर आप नक्शा में देखेंगे तो ईरान Afghanistan और पाकिस्तान दोनों से बाउंड्री बनाता है। अब ईरान जो है वो एक सिया कंट्री है, सिया कंट्री, और Afghanistan जो है वो एक सुन्नी कंट्री है। तो Afghanistan में अगर तालिबान आएगा तो तालिबान जो है वो उसका तो कोई संविधान नहीं है, वहाँ पे शरिया कानून है, मतलब जो मान बात नहीं माने उसको उड़ा दो सीधे। तो ईरान कभी नहीं चाहेगा कि Afghanistan फुल पावर में आ जाए, इसलिए TROIKA Plus में TROIKA Plus में इसको शामिल किया गया ईरान को कि ईरान पूरी जी जान लगा देगा तालिबान को काउंटर करने के लिए। उसके बाद कतर को शामिल किया गया। कतर वो ऐसा जगह है जहां पर तालिबान को सबसे ज्यादा मतलब एक कहिए तो समर्थन मिलता है। तालिबान की कोई मीटिंग होगी बाहर में तो कतर में मीटिंग होगी। आप देखेंगे कतर की राजधानी दोहा, दोहा वार्ता होती है इन लोग की, कोई भी समझौता करेंगे सब तो दोहा में आके करेंगे सब, क्योंकि कोई भी देश कंधार में जाना नहीं चाहता सेफ में, तो ये दोहा में। तो ये याद रखिएगा कतर का ही सबसे न्यूज़पेपर है अल जजीरा, जो इन लोगों की मिडिल ईस्ट की बातों को वो अपनी ओर से मतलब बढ़ा चढ़ा के भी रखता है अल जजीरा। तो कतर को शामिल कर लेंगे तो देखिए अब ईरान तो ईरान और कतर ये रूस अमेरिका चाइना इन्हीं तीनों के हिसाब से ही पूरी दुनिया चलती है, तीन देश के हिसाब से। अब भारत को रखने का एक और फायदा ये है कि भारत भैया भारत का बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है और भारत कभी नहीं चाहेगा कि यहाँ तालिबान आ जाए, क्योंकि तालिबान पाकिस्तान के इशारे पर कश्मीर में वो मिलिटेंस चालू कर देगा। और पाकिस्तान को रखने का कारण था कि भैया पाकिस्तान को हटाएंगे तो यहाँ कभी शांति नहीं हो सकता है, क्योंकि ये आतंकवादियों के लिए तो बच्चादानी है, जब तक इसका ऑपरेशन नहीं होगा इसके आतंकवादी बच्चे होते ही रहेंगे। तो ये ससुरा इसको रखना तो जरूरी है। तो TROIKA Plus देखते हैं लोग ये कितना आगे बढ़ सकता है, कितना शांति वार्ता कर सकता है। हालांकि ये बात जरूरी है सबको समझना कि तालिबान Afghanistan का एक अभिन्न हिस्सा बन चुका है, कंप्लीट तालिबान कभी खत्म ही नहीं हो सकता है। वहां से वहां बहुत से बहुत अगर तालिबान को कोई काउंटर करेगा ना तो फिफ्टी फिफ्टी रहेगा। तो इंडिया को भी ये सोच के चलना है कि हमें तालिबान के साथ इस तरह से मतलब एक अंडरस्टैंडिंग रखना है कि भैया हमारी जो वहां पर हमारा जो इन्वेस्टमेंट है, जो पैसे लगे हैं, उसको तुम नुकसान मत करो, बाकी हम तुम्हारे में इंटरफेयर करने नहीं जा रहे हैं। और तालिबान भी इस बात को समझता है कि अभी के वक्त में अगर हम भारत से खुला दुश्मनी ले लेंगे तो बहुत महंगा पड़ेगा। अब यही इसी को देखते हुए देखिए अशरफ गनी पूरी तरह से पाकिस्तान के खिलाफ है, मतलब उनका स्पष्ट कहना है, वो मीटिंग में भी थे उज्बेकिस्तान में ताशकंद में, वहां पर तो उन्होंने साफ कर दिया कि पाकिस्तान की Airforce ने ऑफिशियली कहा है Afghanistan की Airforce को कि आप तालिबान पर हमला करेंगे तो हम आपको हमला कर देंगे। मतलब जो Airforce देश की रक्षा के लिए होती है, लेकिन पाकिस्तान की Airforce आतंकवादियों की रक्षा के लिए होता है। अब यही पाकिस्तान जो होता है, यहाँ पर ये दस हजार से ज्यादा जिहादियों को घुसा दिया Afghanistan में, जिससे कि अशरफ गनी ने ओपन मंच पर किया है। अब किसी देश का प्रेसिडेंट बोलता है तो इस बात की बहुत बड़ी वैल्यू होती है। ये पाकिस्तान वाले कितने गिरे हुए हैं आप अंदाजा लगाइए। बकरीद की नमाज हो रही थी प्रेसिडेंट पैलेस में, बकरीद के नमाज में भी बम फोड़ दिया सब बेचारे। देखिए ये बेचारे एक आदमी है, घबरा के मतलब उठ के जाने लगे। अब बताइए कोई नमाज पढ़ रहा है उस वक्त भी बम फोड़ रहे हो। आप बताइए इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन के जो संतावन देश हैं, क्या इस पर प्रतिक्रिया सुने हैं? नहीं हो सकते। लेकिन यही अगर रॉकेट हमला नमाज पढ़ रहे फिलिस्तीनियों पे होता या कश्मीर पर होता तो बवाल मचा देते। इसी वजह से ओआईसी की लोगों बात नहीं मानते, क्योंकि लोगों को भी पता है कि भैया ओआईसी कंट्री में संतावन देश है, ये कब किसके साथ जाएंगे, ये अपने हिसाब से सेलेक्टिव आइडिया रखते हैं। बताइए हम तो दाद देना चाहते हैं अशरफ गनी साहब को कि ये देखिए यहीं पर ये बैठे हैं अशरफ गनी साहब, यहाँ पर इन्होंने हिले तक नहीं, जो बम ब्लास्ट हुआ है यहाँ पर तो राष्ट्रपति है सामने, हिले तक नहीं, क्योंकि देखिए ये लोग भी बम धमाका में देख लिए। भारत हमेशा से Afghanistan के लोगों के साथ रहा है। तो अशरफ गनी भी पूरे खुल के आए हैं, उन्होंने भी कहा है कि पाकिस्तान जो आतंकवादी सप्लाई कर रहा है उसे ये नहीं भूलना चाहिए कि इस पृथ्वी का इतिहास रहा है कि सबसे बड़ी हार अगर किसी की हुई है तो पाकिस्तान की हुई है उन्नीस सौ इकहत्तर में, जब उसके निकम्मे तिरानवे हजार फौजियों ने सरेंडर किया था। छोटे मोटे नहीं, तिरानवे हजार फौजियों ने सरेंडर किया था। और इसी उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई में हमारे लोंगेवाला पर मात्र 120 फौजियों ने पूरे पाकिस्तान को भगा दिया था। तो एक ही इतिहास में दो दो युद्ध इतिहास, एक ही युद्ध में दो दो इतिहास देखने को मिला, जब सबसे बड़ी हार पाकिस्तानियों की हुई और भारत ने एक तरफा जीत रख गया। बताइए 120 फौजी मिलकर लोंगेवाला में हरा दिया सब। तो ये पोस्ट उन्होंने दिखाया। अब ये कोई आम पब्लिक या मीडिया दिखा दी तो अलग बात है, किसी देश का राष्ट्राध्यक्ष अगर बता रहा है तो बहुत है। पाकिस्तान कितना गिर सकता है कि नमाज के वक्त में बम, मतलब इतना इंसानियत रखो यार कि पूजा पाठ में भी ये सब नहीं किया जाता। भारत में भी युद्ध हम लोग भी लड़े हैं लोग, ऐसा नहीं है, लेकिन ऐसा कभी मानवता को हाथ पार कभी भारत ने नहीं किया। एम्बेसी जो Afghanistan के जो राजदूत थे पाकिस्तान में, उनकी बेटी को अगवा कर लिया गया, वो तो बाद में छोड़ा गया, तो काफी टॉर्चर वगैरह। तो बताइए इतना गिर सकता है पाकिस्तान, लेकिन इसी पाकिस्तान को जब तहरीके तालिबान मारता है तो कहता है ये आतंकवादी गलत है और Afghanistan वाला तालिबान सही है। मतलब उसके हिसाब से Afghanistan में शरिया कानून लग रहा है तो ठीक है, वहां का तालिबान ठीक है, लेकिन पाकिस्तान में शरिया कानून लगाने के लिए तहरीके तालिबान अगर मारता है तो वो गलत है। भारत को भी यहाँ हाथ पे हाथ रख के नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि तालिबान 110% वो भारत के खिलाफ ही रहेगा। भारत का अशरफ गनी यानी Afghanistan में शुरू से ही बहुत बेहतरीन रिलेशन रहा है। आप देखेंगे सुभाष चंद्र बोस को रूस और इटली पहुंचाने में Afghanistan होके ही गए थे। तो हमारा बहुत पुराना रिश्ता Afghanistan से। दहेज में Afghanistan मिला था बिहार के चंद्रगुप्त मौर्य को, एरिया आराकोसिया जेड्रोसिया पेरिस पेमियाई चंद्रगुप्त मौर्य को दहेज में मिला था, जिसका अभिल का नाम काबुल कंधार मकरान हेरात है। तो, तो दहेज का जमीन है बिहारियों की Afghanistan. तो हमारा पुराना रिलेशन है। वहां तीन बिलियन डॉलर निवेश किया है, पाकिस्तान ने भी निवेश किया है, लेकिन वो आतंकवादी के रूप में निवेश किया। हम लोगों ने वहां एक करोड़ रुपए लगा के हाईवे बनाए हैं लोग, जरान से लेकर डेलाराम तक इस हाईवे को बनाए हैं लोग। साथ ही हम लोग ने वहां पे 90 बिलियन मिलियन डॉलर पैसा लगा के हम लोग वहां का संसद भवन बनाए हैं। एक दो सौ नब्बे मिलियन डॉलर बना के वहां सलमा डैम बनाए हैं जहां की बिजली उत्पादन हो सके। तो ये Afghanistan के लोग भारत से काफी इमोशनल अटैच में है, लेकिन जब तालिबान आएगा तो तालिबान इन सारी चीजों पे अटैक करेगा, करेगा नहीं वो करना चालू कर दिया है, ओपनली उसने बोल भी दिया है। संसद के एरिया में हमला भी चालू हो ही गए हैं, यहाँ पे हाईवे पर कब्जा करना वो चालू कर ही दिया है। साथ ही सलमा डैम पर जो सिक्योरिटी चेक पोस्ट थी उसको तालिबान वालों ने मार के उड़ा ही दिया है। तो भारत का जो इतना लंबा चौड़ा इन्वेस्टमेंट है ये बर्बाद हो जाएगा अगर हम हाथ पे हाथ रखे रहेंगे तो। ऐसा नहीं है कि भारत ऐसी समस्या पहली बार देख रहा है। इतिहास से भी अगर हम लोग सीखेंगे ना तो उन्नीस सौ इकहत्तर में जब इंदिरा गांधी थी तो इस समय पाकिस्तान दो ठो था, एक पूर्वी पाकिस्तान था, एक पश्चिमी, एक पूर्वी पाकिस्तान, एक पश्चिमी पाकिस्तान। तो पश्चिमी पाकिस्तान बड़ा था, पूर्वी पाकिस्तान जो बांग्लादेश देख रहे हैं, यहाँ इतनी खतरनाक समस्या हो गई थी सेम तालिबान की तरह। तो इंदिरा गांधी ने भी मुक्ति वाहिनी की मदद से यहाँ पर उन्नीस सौ इकहत्तर का युद्ध जीत के धो दिया, शिमला समझौता कर और क्या सब पाकिस्तान वालों को कहा कि तुम कहो कि ये तुम्हारा नहीं है। सोचिए, इंदिरा गांधी ने मानेकशा को घुसा के बहुत भयानक युद्ध हुआ था, उस पर हमने एक अलग वीडियो बना दिया उन्नीस सौ इकहत्तर के वार पर। ये युद्ध हुआ, इसमें तिरानवे हजार सैनिक हारे सब। तो भारत ने कहा कि पहले तुम कहो कि ये तुम्हारा देश अब से नहीं रहा, अब ये बांग्लादेश बन गया, तब भाई तुम्हारे तिरानवे हजार फौज को छोड़ेंगे, अन्यथा तो एक से गाय गोरू बनवाएंगे भारत में रख के इन सबको। तो कहा था कि ठीक है, अब से ही हमारा देश नहीं रह गया। अब पाकिस्तान वाले ससुर तू नहीं क्या कश्मीर लेगा सब सोचो, जो था वो तो छोड़ दिया सब। तो भारत को भी अभी ऐसा नहीं है कि हम लोग इतिहास से नहीं जाए, तालिबान को भी काउंटर किया जा सकता है, लेकिन हंड्रेड परसेंट आप तालिबान के रहम दिल पर रहेंगे कि वो भारत को छोड़ेगा तो ऐसा नहीं है। याद करिए जब हमारा विमान हाईजेक हुआ था तो कंधार में ही लेके गया गया था, तो उस समय अगर अशरफ गनी या फिर लोकतांत्रिक सरकार रहती तो कंधार में हमें कमांडो कार्रवाई करने का मौका मिल गया रहता। तो I hope Bharat सरकार भी इस पे एग्रेसिव एक्शन लेगी। आगे आप क्या सोचते हैं आप comment करके बताएंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।